हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं, रीजनरेशन। जैसे कि शब्द से ही मालूम है कि रीजनरेशन टू वर्ड से मिलकर बना है, re and generation. Re means again and generation means production और origin. It means again production होना, यानी कि दोबारा से कोई बनना या दोबारा से कोई चीज बनना, उसको हम बोलते हैं regeneration. Definition of regeneration. Regeneration is the restoration और replacement of lost और इंजर्ड ऑर्गन्स और टिश्यू बाय एन ऑर्गेनिज्म। किसी भी जीव के टूटे, खोए या नष्ट हुए अंगों या ऊतकों की मरम्मत या पुनः प्राप्त होना ही रीजनरेशन कहलाता है। या हम इसको दूसरे शब्दों में कह सकते हैं, the process of repair and renewal of lost parts of the body is known as regeneration. यानी कि खोए हुए भागों की मरम्मत या नए तरीके से बनने की प्रक्रिया ही रीजनरेशन कहलाती है। Types of regeneration. First is morphallaxis. इस प्रकार का जो रीजनरेशन होता है ये लोअर इन्वर्टिब्रेट्स जैसे स्पंजेस और हाइड्रा में पाया जाता है। इसमें जो टूटा हुए भाग होते हैं वो वापस से बनते नहीं हैं, बल्कि एनिमल के एक छोटे से पीस से एक जो छोटा छोटा टूटा हुआ पीस होता है उससे एक कंप्लीट एनिमल का डेवलपमेंट होता है। इस प्रकार के रीजनरेशन में जो कटे हुए स्थान होते हैं वहां पर रीजनरेशन ब्लास्टेमा नहीं बनती है। इस प्रकार का जो रीजनरेशन होता है उसका हम कंपैरिजन जो प्लांट्स होते हैं जिनमें सोमेटिक रिप्रोडक्शन होता है उससे हम कर सकते हैं, क्योंकि इनमें जो कटा हुआ पार्ट होता है उस कटे हुए पार्ट से एक कंप्लीट एनिमल बनता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हाइड्रा को अगर टू पार्ट्स में डिवाइड कर दें तो अगर अपर पार्ट है तो वो नीचे का पार्ट बना लेता है और जो नीचे का पार्ट है वो ऊपर का हेड बना लेता है। इस तरह से जो दो टूटे हुए पार्ट थे उनसे दो हाइड्रा डेवलप हो जाते हैं।
नेक्स्ट is epimorphosis. इस तरह का जो रीजनरेशन होता है उसमें जो शरीर का भाग टूट जाता है या क्षतिग्रस्त हो जाता है वो उसी पार्ट को दोबारा बनाता है, न कि टूटे हुए पार्ट से एक कंप्लीट एनिमल बनता है। जैसे कि हमने मॉर्फोलैक्सिस में देखा कि एक टूटे हुए पार्ट से एक कंप्लीट एनिमल बन गया, एक कंप्लीट हाइड्रा बन गया। जबकि एपिमॉर्फोसिस में क्या होता है, जो पार्ट टूटा हुआ होता है उसी टूटे पार्ट की रिपेयरिंग होती है और उस टूटे हुए पार्ट से एक कंप्लीट एनिमल नहीं बनता है। जो टूटा हुआ पार्ट होता है वहां पर रीजनरेशन ब्लास्टिमा बनती है। एक सेल्स होती हैं जिनसे इस नया ऑर्गन बनता है जिसे हम ब्लास्टिमा कहते हैं, और इस ब्लास्टिमा से वो टूटे हुए पार्ट, जो टूटा पार्ट होता है उसकी रिपेयरिंग होती है। इसलिए ये जो रीजनरेशन कहलाता है ये एपिमॉर्फोसिस रीजनरेशन कहलाता है। ये जो एपिमॉर्फोसिस रीजनरेशन होता है इसके एग्जाम्पल है जैसे एम्फीबियंस होते हैं, उनके अगर टांग काट दी जाए, जैसे यूरोडेला के होते हैं उनकी सेलामेंडर, उनकी अगर टांग काट दी जाए तो वो दोबारा से डेवलप हो जाती है। या जैसे कि आपने अपने घरों में छिपकली की टेल को भी देखा होगा, अगर अपन लिजर्ड्स की टेल को काट देते हैं तो वो वापस रीजनरेट, रीजनरेट हो जाती है। तो इस तरह से ये जो वर्टिब्रेट्स है, कुछ वर्टिब्रेट्स में इस तरह का एपिमॉर्फोसिस रीजनरेशन पाया जाता है। या हम ऐसे कह सकते हैं कुछ जैसे मैमल्स होते हैं, मैमल्स में भी जैसे घाव बन जाते हैं तो घाव वापस से भर जाते हैं, तो इस तरह से मैमल्स में घाव भरने की प्रक्रिया भी रीजनरेशन की कहलाती है। आपने ये देखा होगा कि जब जैसे एक बार जायगोट से एक कंप्लीट लिविंग बीइंग या कोई एक कंप्लीट एनिमल बन जाता है तो उसके बाद नेचर के कारण या एक्सीडेंट के कारण किसी भी तरह से उसकी जो पुरानी सेल्स होती हैं वो नष्ट होती जाती हैं और उस एनिमल को नई सेल्स की ज़रूरत होती रहती है, ताकि वो एनिमल अगर उसमें पुरानी सेल्स ख़त्म होती जाएंगी तो उसकी डेथ हो जाएगी या वो जीवित नहीं रह सकेगा, तो उसको कुछ किसी भी कारण से नई सेल्स की ज़रूरत होती है। या जैसे उसका अंग टूट गया या उसको किसी तरह का नुकसान हो गया, <clears throat> किसी आ, कई जगह घाव हो गया, तो उसको नई सेल्स की ज़रूरत होती है। तो इन नई सेल्स को लेने के लिए या नई सेल्स बनने के लिए उस उनकी बॉडी में कुछ इस तरह की स्ट्रेटेजी पाई जाती है कि उनमें रीजनरेशन होता रहता है ताकि उस एनिमल की बॉडी को नई सेल्स मिलती रहें। तो ये जो नई सेल्स मिलती रहती हैं वो इन री-, रीजनरेशन के कारण मिलती हैं, जैसे कि फर्स्ट is reparative regeneration ये और सेकंड is physiological regeneration.
ये जो रिपेरेटिव रीजनरेशन होता है इसमें multicellular organism has the power only to repair certain damage cells of the body. It is a common phenomena observed in both invertebrates as well as the vertebrates. यानी कि जो कुछ पार्ट टूट जाता है उसका रिपेयरिंग हो जाती है। ये इनवर्टिब्रेट्स और वर्टिब्रेट्स दोनों में ही पाया जाता है। इसको बोलते हैं रीजन, रिपेरेटिव रीजनरेशन। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है किसी भी एनिमल में अगर घाव हो जाता है तो वो घाव भर जाता है, और या फिर हम ऐसे कह सकते हैं कि जैसे कुछ, आ, आ, कुछ जगह चोट लग जाती है तो वो ठीक हो जाती है, तो वो कहलाता है reparative regeneration. Second is physiological regeneration. ये जो फिजियोलॉजिकल रीजनरेशन होता है इसको रिपीटेटिव रीजनरेशन भी कहते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा जो मैमल्स होते हैं उनके ब्लड के सेल्स में आ, वो आ, उनका जो लाइफ साइकिल होता है वो बहुत ही लिमिटेड होता है और उनको हमेशा ब्लड की ज़रूरत होती है। तो इस तरह से ये इनमें नई ब्लड सेल्स बनती रहती हैं। दूसरा इसी प्रकार से जैसे हमारी नोज़ की एपिथेलिया, एलिमेंट्री कैनाल की जो एपिथेलियम होती है, हमारे जो बॉडी में जो एपिथेलियम है वो भी समय समय पर बदलती रहती हैं और इनकी जो फिजियोलॉजी होती है उसके हिसाब से उनकी, उनको नया बनना और उनकी रख रखाव के लिए ये ज़रूरी होता है कि एपिथेलियम की नई सेल्स बनती रहें। तो इस तरह से ये फिजियोलॉजिकल रीजनरेशन होता है या रिपीटेटिव रीजनरेशन होता है।
Reproduction in protozoans. Most single-celled animal like protist, uh, protozoans regenerate very well. If part of the cell fluid or cytoplasm is removed from amoeba, it is readily replaced. The way in which such a bisected protozoan regenerate, regenerates is almost identical with the way it reproduces by ordinary divisions. ये जो प्रोटोजोन्स होते हैं, अगर ये जो, ये जो प्रोटोजोन्स होते हैं इनमें रीजनरेशन ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। इस एनिमल के, प्रो, प्रोटोजोन्स के किसी एक एनिमल को अनेक पीसेस में तोड़ दिया जाए तो हर एक पीस जिसमें जरा भी न्यूक्लियस का पार्ट प्रेजेंट हो वो एक कंप्लीट एनिमल में डेवलप हो जाता है।
रीजनरेशन इन पॉरीफेरा, ये जो स्पंजेस होते हैं उनमें रीजनरेशन बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। इनमें इसकी क्षमता होती है रीजनरेशन की। यदि स्पंज की 200 या इससे अधिक अलग-अलग सेल्स को कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस की प्रेजेंस में किसी एक बर्तन में रख दिया जाए तो ये सेल्स आपस में जुड़ जाती हैं और नए स्पंज का निर्माण करती हैं। और यदि स्पंज के कोई ऐसा टूटा हुआ पीस हो जिसमें कि पिनाकोडर्म और कॉर्नोडर्म दोनों ही लेयर्स प्रेजेंट हो तो वो टूटा हुआ पीस भी एक कंप्लीट स्पंज को डेवलप कर सकता है। इस तरह से पॉरीफेरा में ये रीजनरेशन पाया जाता है। रीजनरेशन इन सीलेंट्रेटा, ये जो सीलेंट्रेटा एनिमल्स होते हैं उनमें हाइड्रा पर ट्रेम्बले ने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए और उन्होंने देखा कि उनमें मॉर्फोलैक्सिस टाइप का रीजनरेशन पाया जाता है। इसमें हाइड्रा के हर एक खंड में पोलैरिटी पाई जाती है। जो आ, आ, मुख के आगे की साइड होता है, माउथ के पास वाला जो पार्ट होता है वो एंटीरियर पार्ट कहलाता है और इसमें हमेशा आगे का भाग ही डेवलप होता है। अगर हाइड्रा को वर्टिकल रूप से टू पार्ट में काट दें तो दो मुंह वाला हाइड्रा डेवलप होता है और अगर उसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर दें तो आगे वाले पार्ट जो हेड रीजन होता है वो पीछे वाला पार्ट डेवलप कर लेता है और जो पीछे वाला पार्ट होता है वो आगे वाला पार्ट डेवलप कर लेता है। इस तरह से उसमें रीजनरेशन पाया जाता है। और उन्होंने ये भी देखा कि जो एंटीरियर पार्ट होता है वहाँ पर रीजनरेशन की जो क्षमता है वो ज़्यादा पाई जाती है और जो पोस्टीरियर पार्ट होता है उसमें रीजनरेशन की क्षमता कम पाई जाती है। इसको हम डायग्राम से देख सकते हैं। जैसे ये हाइड्रा है, इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया है, ये एंटीरियर पार्ट है, ये पोस्टीरियर पार्ट है। तो ये एंटीरियर पार्ट्स जो ये टूटा था उसने उसमें ये पीछे का पार्ट डेवलप हो गया और एक ये कंप्लीट हाइड्रा बन गया। इसी तरह से ये जो पीछे वाला पार्ट है इसमें ये एंटीरियर पार्ट डेवलप हो गया तो ये कंप्लीट हाइड्रा बन गया। सॉरी, इसमें ये जो एंटीरियर पार्ट था उसमें ये पीछे का पार्ट डेवलप हुआ है तो ये कंप्लीट हाइड्रा बन गया। इस तरह से दो टूटे हुए पार्ट से ये कंप्लीट हाइड्रा बन गए हैं। तो आगे वाले पार्ट ने पीछे वाले पार्ट को डेवलप किया तो कंप्लीट हाइड्रा बना, पीछे वाले पार्ट ने आगे वाले पार्ट को डेवलप किया तो ये कंप्लीट हाइड्रा बन गया। इस तरह से ये हाइड्रा में मॉर्फोलैक्सिस टाइप का रीजनरेशन पाया जाता है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने definition of regeneration, types of regeneration और कुछ इन्वर्टिब्रेट्स लाइक प्रोटोजोआ, पॉरीफेरा और सीलेंट्रेटा में हमने रीजनरेशन देखा। Okay, thanks class.